हेलो डीएवियंस, इस वीडियो में हम लोग क्लास एट का social Science पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि हमें चैप्टर 11 को स्टार्ट करना है। इस चैप्टर का टाइटल है the first war of independence 1857। बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत मजा आएगा हमें पढ़ने में। इस चैप्टर को हम लोग दो से तीन पार्ट्स में कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको इसके अगले पार्ट का वीडियो भी चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के हर चैप्टर को सबसे आसान तरीके से समझने के लिए आप DAV GURU के PLAYLIST में जा सकते हैं, जहां पर अलग अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोज मिल जाएंगे। यहाँ से आप अपने क्लास के वीडियोज को कभी भी बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिलता रहे। हमेशा की तरह चैप्टर को शुरू करने से पहले जल्दी से ब्रेन मैपिंग कर लेते हैं ताकि हमें पता रहे कि इस चैप्टर में आखिर हमें पढ़ना क्या क्या है। सबसे पहले हमें चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे, बहुत कुछ हमें इंट्रोडक्शन में ही बता दिया गया है। उसके बाद हमें काउजेस ऑफ रिवोल्ट के बारे में पढ़ना है कि जो विद्रोह हुआ था उसका क्या कारण था। बहुत सारे काउजेस थे और सबके बारे में हमें डिटेल में पढ़ना है। उसके बाद हमारा अगला टॉपिक होगा कोर्स ऑफ रिवोल्ट, उसके बाद अगला टॉपिक होगा सप्रेशन ऑफ द रिवोल्ट, फिर हमें causes of the failure of the revolt के बारे में पढ़ना है और सबसे अंतिम में रिजल्ट ऑफ द रिवोल्ट के बारे में पढ़ना है। तो चलिए चैप्टर का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। आराम से ईयरफोन लगाकर बैठ जाइए और पूरे चैप्टर को कहानी की तरह सुनिए, आपको ऑटोमेटिकली सब कुछ याद हो जाएगा। इस चैप्टर का स्टोरी 1857 के एक रिवोल्ट से शुरू होता है। रिवोल्ट का मतलब होता है विद्रोह। भारत के सैनिकों ने अंग्रेजों के खिलाफ 1857 में एक विद्रोह कर दिया था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में ये दिन एक लैंडमार्क की तरह था। ये रिवोल्ट 10 मई अठारह सौ सत्तावन को शुरू हुआ था। उस दिन मेरठ कंटोनमेंट के कुछ सैनिक अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिए थे। सभी क्रांतिकारी सैनिक दिल्ली की तरफ बढ़ने लगे और 11 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली इस विद्रोह का गवाह बनी, जब सभी सैनिक यमुना नदी को पार करके लाल किले में घुस गए। वहां जाकर सभी सैनिक एक बूढ़े मुगल शासक से मिलते हैं जिसका नाम था बहादुर शाह। बहादुर शाह के पास उस समय कोई भी अथॉरिटी नहीं था, उसके पास कोई भी पावर नहीं था। फिर भी सभी सैनिक उसको बोलते हैं कि आप हमारा लीडर बन जाइए और सभी सैनिक उसको शहंशाह ए हिंदुस्तान यानी कि हिंदुस्तान का शहंशाह घोषित कर देते हैं। सभी सिपाही मिलकर दिल्ली शहर को जीत लेते हैं, बहुत सारे अंग्रेजों को मार देते हैं और बहुत सारे सरकारी दफ्तरों को बर्खास्त कर देते हैं। इस विद्रोह को भारत के सैनिकों ने शुरू किया था जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए काम किया करते थे। इसीलिए भारत के विभिन्न भागों में ये विद्रोह बहुत तेजी से फैलने लगा। भारत के हर समाज के लोग, जिसमें कि किसान भी थे, कारीगर भी थे, सैनिक भी थे, पढ़े लिखे इंडियंस भी थे और ग्रामीण भी थे, सब लोग एक साथ मिलकर खड़े हुए अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ लड़ने के लिए। भारत में रहने वाले सभी धर्मों के लोग, जिसमें कि हिंदूज भी थे, मुस्लिम्स भी थे और बाकी के सभी धर्मों के लोग थे, सब लोग मिलकर एक साथ आ गए ताकि फॉरेन डोमिनेशन को भारत में खत्म किया जा सके। इस घटना को अपराइजिंग भी कहा जाता है, revolt of 1857 भी कहा जाता है और सिपाही म्यूटिनी भी कहा जाता है। लेकिन भारत के इतिहासकार इसको First War of Independence कहते हैं, मतलब भारत के आज़ादी की पहली लड़ाई। ऐसा इसीलिए क्योंकि पहली बार ऐसा हो रहा था जब भारत में रहने वाले हर तबके के लोग यूनाइट हो चुके थे, एक साथ आ चुके थे, एक राष्ट्र की तरह खड़े हो चुके थे ताकि अंग्रेजों की गुलामी की जंजीरों को तोड़कर फेंका जा सके। जब से अंग्रेजों के कदम भारत की मिट्टी पर पड़ी थी तब से भारत अपने धन और आज़ादी को खोते जा रहा था। अंग्रेजों का केवल एक ही मकसद था, वो लोग चाहते थे कि भारत में जितना भी रिसोर्स है उसको उठाकर अपने देश यानी कि इंग्लैंड लेकर चले जाएं। 1757 के बाद से वो लगभग सभी युद्ध को जीतते जा रहे थे। वो सभी भारत के राजाओं को हराते जा रहे थे और अपने राज्य का विस्तार करते जा रहे थे। अंग्रेज लोग जिस भी राज्य को जीतते थे वहां से सारा धन लूट कर वे लोग इंग्लैंड भेज देते थे। इस वजह से उनके खिलाफ भारत के लोगों में गुस्सा भरा हुआ था और फाइनली 100 साल के बाद अठारह सौ सत्तावन में ये गुस्सा ज्वालामुखी बनकर फटा और बहुत बड़ी संख्या में भारत के लोग अपने साथ हो रहे अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए खड़े हो गए। हमारा अगला टॉपिक है काउजेस ऑफ द रिवोल्ट। इस विद्रोह के क्या-क्या कारण थे सबके बारे में यहाँ पर हमें डिटेल में पढ़ना है। बहुत सारे कारण थे। सबसे पहले हम लोग पॉलिटिकल काउजेस के बारे में पढ़ेंगे। ये विद्रोह इसीलिए हुआ था क्योंकि लोगों के अंदर बहुत लंबे समय से अंग्रेजों के खिलाफ क्रोध भरा हुआ था, उनके अंदर गुस्सा उबल रहा था अंग्रेजों के खिलाफ। भारत के सिपाही भी जो कि अंग्रेजों के लिए काम किया करते थे वो भी असंतुष्ट थे क्योंकि उनके साथ भी अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता था। ऊपर से भारत के राजा जैसे कि बहादुर शाह जफर, ग्वालियर के तांत्या टोपे, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और कानपुर के नाना साहेब, ये सब अंग्रेजों से ऐसे ही परेशान हो चुके थे। ये लोग चाहते थे कि किसी तरह अंग्रेजों को बाहर निकाल दिया जाए। इसी वजह से इन सभी शासकों ने अपने राज्य में होने वाले रिवोल्ट का नेतृत्व किया और उसको सपोर्ट किया। इन सब के अलावा दिल्ली, लखनऊ, ग्वालियर और दूसरे जगहों के जो आम लोग थे उनको पैसा या पावर नहीं चाहिए था। वो लोग बस चाहते थे कि किसी तरह से अंग्रेजी हुकूमत की समाप्ति हो जाए, अंग्रेज भारत को छोड़कर चले जाए और उनके साथ जो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है वो ख़त्म हो जाए। इसके अलावा डलहौजी नाम का एक अंग्रेज था जिसके राज्य हरण की नीति के कारण भारत के राजा बहुत परेशान थे और यह भी एक बहुत बड़ा कारण था जिसकी वजह से रिवोल्ट हुआ था। खासकर डॉक्ट्रीन ऑफ लैप्स नाम के पॉलिसी के कारण भारत के राजा उससे डरे हुए थे और उससे बहुत क्रोधित थे। डॉक्ट्रीन ऑफ लैप्स क्या था इसको अच्छे से समझिएगा। इसको लाने वाला कौन था ये भी आपको याद रखना है, डलहौजी इसको लाया था। डॉक्ट्रीन ऑफ लैप्स के हिसाब से किसी भी राजा को अधिकार नहीं था कि वो अपने राजगद्दी पर अपने मन से किसी को बैठा दे। इस पॉलिसी के अनुसार ऐसे राज्य जिनमें राजा का अपना कोई भी वारिस नहीं हुआ करता था, राजा के मरने के बाद उस राज्य पर ऑटोमेटिकली अंग्रेजों का अधिकार हो जाया करता था। एक बात और इम्पोर्टेंट है जो कि आपको याद रखना है, उस समय ऐसा होता था कि राजा राज्य में थोड़ा सा हिस्सा अंग्रेजों को दे देते थे और उसके बदले में अंग्रेज उनको कंपनसेशन देते थे, कुछ पैसा, कुछ धन उसको देते थे। लेकिन बाद में अंग्रेजों ने ये कंपनसेशन देना भी बंद कर दिया था। ऐसा माना जाता है कि अगर अंग्रेज कंपनसेशन देना बंद नहीं करते, जो कि पहले राजाओं को मिलता था गवर्नमेंट में थोड़ा सा हिस्सा देने के बदले में, तो राजा कभी भी रिवोल्ट का साथ नहीं देते, वो कभी भी रिवोल्ट को सपोर्ट नहीं करते। अंग्रेज लोग इतने बड़े केजरीवाल थे कि वो कभी भी पलट जाते थे। उन्होंने भारत के राजाओं और नवाबों के साथ कई सारे ट्रीटीज साइन किए थे, कई सारे समझौते किए थे, लेकिन अपने सहूलियत के हिसाब से वो कभी भी उन समझौतों को तोड़ देते थे। ऐसा ही एक समझौता 1801 ईस्वी में अंग्रेजों ने अवध के साथ किया था, सब्सिडरी अलायंस। आपको पता होना चाहिए कि सब्सिडरी अलायंस जब भी अंग्रेज किसी राजा के साथ करते थे तो क्या होता था। हम किसी चैप्टर में पढ़ाए भी थे कि जब भी अंग्रेज किसी राजा के साथ सब्सिडरी अलायंस करते थे तो अंग्रेज का एक आदमी राजा के दरबार में हमेशा रहता था और राजा कोई भी डिसीजन लेता था तो उस आदमी से पूछ कर लेता था। पूरे मिलिट्री का कंट्रोल भी अंग्रेजों के हाथों में चले जाता था और उसका मेंटेनेंस राजा को ही करना पड़ता था, जो भी खर्च होता था वो राजा को ही उठाना पड़ता था। बिल्कुल ऐसा ही हुआ अवध के नवाब वाजिद अली शाह के साथ। उसे ज़बरदस्ती ब्रिटिश आर्मी को एक्सेप्ट करना पड़ा, अपने राज्य में लाना पड़ा और उस आर्मी को मेंटेन करने के लिए सब्सिडी जो भी खर्च होता था वो भी उसे ही उठाना पड़ा। उसके पास इतना भी अधिकार नहीं था कि वो उन यूरोपियन सैनिकों का इस्तेमाल अपनी सेवा के लिए बिना परमिशन के कर सके। इसके साथ साथ नवाब को एक ब्रिटिश रेसिडेंट को हमेशा अपने दरबार में रखना पड़ता था। एक अंग्रेज हमेशा उसके दरबार में रहता था जो कि नवाब के पावर को कंट्रोल करता था। नवाब बिना उसके परमिशन के कोई भी डिसीजन नहीं ले पाता था। धीरे धीरे भारत के लोगों का भरोसा अंग्रेजों पर से उठने लगा। अवध जो कि लगभग सौ सालों से ईस्ट इंडिया कंपनी का साथ दे रहा था, इन्होंने इसको भी नहीं छोड़ा। अंग्रेजों ने इस राज्य को भी पूरी तरह से अपने कब्जे में ले लिया, ये बोलकर कि राज्य की सरकार ठीक से काम नहीं कर रही है। अंग्रेजों ने नवाब को राज्य से निकालकर कलकत्ता भेज दिया और बेगम हजरत महल को अवध का नवाब बना दिया। इस चीज को देखकर बाकी के रूलर्स चकित रह गए। इतने सारे पॉलिटिकल काउजेस थे जिसके कारण से रिवोल्ट हुआ था। आपके एग्जाम में बोला जा सकता है कि पांच ऐसे पॉलिटिकल काउजेस के बारे में बताइए जिसके कारण से विद्रोह हुआ था, रिवोल्ट हुआ था, तो आपको इसी में से पांच पॉइंट एक्सट्रैक्ट करके लिखना होगा। एक डू you know यहाँ पर दिया गया है जिसमें कि डलहौजी के बारे में बताया गया है। पता नहीं लोग लॉर्ड इसके नाम के आगे क्यों लगाते हैं। डलहौजी को 1848 में भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था। अपने आठ साल के शासनकाल में उसने ब्रिटिश पावर को सबसे ज़्यादा एक्सपेंड किया था।
अब हमें इकोनॉमिक काउजेस के बारे में पढ़ना है, जो कि अंग्रेजों के खिलाफ हुए रिवोल्ट का कारण बना था। अंग्रेजों की हर पॉलिसी ऐसी हुआ करती थी जिससे कि भारत का इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन होता था। भारत की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से बर्बाद हो जाती थी। बहुत लंबे समय से चले आ रहे भारत के ट्रेडिशनल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर को अंग्रेज बर्बाद करते जा रहे थे। इसी वजह से बहुत सारे भारतीयों के मन में अंग्रेजों के खिलाफ गुस्सा भरा हुआ था। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है जमींदारी सिस्टम, जिसके बारे में पिछले चैप्टर में हमने डिटेल में पढ़ा था। जमींदारी सिस्टम के वजह से भारत के किसानों को बहुत ज़्यादा शोषित किया गया। उनको केवल वही फसल उगाने के लिए बोला जाता था जो कि अंग्रेजों के इंडस्ट्री में ज़रूरत पड़ता था, अंग्रेजों के फैक्ट्रीज में जिस फसल का ज़रूरत पड़ता था, अंग्रेज ज़बरदस्ती भारत के किसानों से वही फसल उगवाते थे। किसानों को टॉर्चर किया जाता था और उनको जेल में भी डाल दिया जाता था अगर वो समय पर टैक्स जमा नहीं कर पाते थे। इंडस्ट्रियल गुड्स जैसे कि टेक्सटाइल यानी कि कपड़े को ब्रिटेन के मार्केट से इंपोर्ट करके भारत के मार्केट में भर दिया जाता था। इस वजह से भारत के इंडस्ट्रीज पूरी तरह से बर्बाद हो गए और भारत के कारीगर और किसान बेरोजगार हो गए। अंग्रेज लोग जब भी किसी प्रिंसली स्टेट को जीतते थे तो अंग्रेजों को फ्री में ज़मीन मिलता था, उसके लिए उन्हें कोई भी रेंट नहीं देना पड़ता था और ऊपर से बहुत सारा पैसा भी मिलता था। लेकिन जो आम आदमी थे उनको बेरोजगारी और गरीबी का सामना करना पड़ता था। बिल्कुल ऐसा ही हुआ था जब अंग्रेजों ने अवध को जीत लिया था। उस समय अंग्रेजों ने नवाब के अधिकारियों को डिसमिस कर दिया था, आर्मी को बिखेर दिया था, जिस वजह से लगभग साठ हजार प्रोफेशनल सोल्जर्स का रोजी रोटी छिन गया था। अब हमें सोशल और रिलीजियस कॉजेस के बारे में पढ़ना है कि ऐसे क्या सामाजिक और धार्मिक कारण थे जिस वजह से अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह हुआ था। देखिए, होता ये था कि अंग्रेज लोग अपने हिसाब से अपने फायदे के लिए समय-समय पर सोशल रिफॉर्म करते थे, समाज में कुछ बदलाव करते थे और इसी सामाजिक बदलाव के कारण भारत में रहने वाले हिंदुओं के सभ्यता और संस्कृति पर बुरा प्रभाव पड़ रहा था। उस समय भारत में शिक्षा के लिए गुरुकुल हुआ करते थे और अंग्रेज लोग भारत में वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम लाना चाहते थे, जिसका विरोध बहुत सारे भारतीय कर रहे थे, क्योंकि वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम की आड़ में वो लोग कन्वर्जन करना चाहते थे। वो लोग चाहते थे कि सबको क्रिश्चियन बना दिया जाए। हिंदुओं के लिए प्रॉपर्टी को लेकर जो कानून था, अंग्रेजों ने उसको भी बदल दिया, ताकि जब भी किसी हिंदू को क्रिश्चियन बनाया जाए तो उसको उसके पिता का प्रॉपर्टी मिल सके। लॉ ऑफ प्रॉपर्टी बनाया ही इसीलिए गया था ताकि इस तरह से कोई भी हिंदुओं को ज़बरदस्ती कन्वर्ट करके उसके प्रॉपर्टी को हड़प ना सके। भारत में रेलवे के विस्तार के कारण जो लोग गरीब थे और पढ़े लिखे नहीं थे उनका डर और बढ़ गया, क्योंकि उनका मानना था कि अगर वो रेलवे से यात्रा करेंगे, एक जगह से दूसरे जगह जाएंगे तो उनका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। इस तरह की अफवाह उस समय बहुत फैलती थी, आज भी फैलती है, आजकल डिजिटल तरीके से फैलती है। व्हाट्सएप पे मैसेज आता है कि आप दस लोगों को फॉरवर्ड कीजिए तो आपका अच्छा होगा, अगर नहीं करेंगे तो आपका बुरा हो जाएगा।
आजकल थोड़ा एडवांस तरीके से हो रहा है, लेकिन उस समय ट्रेडिशनल तरीके से होता था। जब भी इस तरह का रूमर्स फैलता है, इस तरह की अफवाह फैलती है, तो लोगों में पैनिक बढ़ जाता है। इसी का एक एग्जाम्पल इस वाले डू यू नो में दिया है। उस समय एक अफवाह फैला था कि अंग्रेजों ने ऐसी साजिश की है कि भारत में रहने वाले सभी लोगों का धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। अंग्रेजों ने हड्डियों के चूरन को, हड्डी का जो पाउडर होता है, उसको मिठाई में मिला दिया है और उसको मार्केट में बेचा जा रहा है और जो भी उस मिठाई को खाएगा उसका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। लेकिन एक्चुअल में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, ये बस एक अफवाह था। अब चलिए वापस से टॉपिक पर आते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि भारत के लोगों को उस समय कभी भी फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में ट्रैवल करने नहीं दिया जाता था। कंजर्वेटिव इंडियंस मतलब ऐसे भारतीय जो कि भारत के कल्चर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे, वो तेज़ी से फैलते हुए वेस्टर्न कल्चर और इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम को लेकर परेशान थे। इसके साथ साथ अंग्रेज भारतीयों को नीच मानते थे और उनके साथ रंग भेद करते थे। वो लोग हर चीज़ में अपने आप को सुपीरियर मानते थे। उनका जो जुडिशियल सिस्टम था वो बस नाम का इक्वालिटी पे बिलीव करता था, लेकिन एक्चुअल में वो बायस्ड था। जहाँ पर इंडियंस का बात आता था तो हमेशा इंडियंस का गलती वो लोग निकालते थे। इस तरह से इतने सारे सोशल और रिलीजियस काउजेस थे जिसके कारण से विद्रोह हुआ था। आपके एग्जाम में सोशल और रिलीजियस काउजेस के बारे में भी लिखने के लिए बोला जा सकता है, तो इसी में से आप तीन चार पॉइंट एक्सट्रैक्ट करके लिख सकते हैं एग्जाम में। अब हमें मिलिट्री काउजेस के बारे में पढ़ना है कि सैनिकों के साथ क्या दिक्कत थी जो कि उन्हें विद्रोह करना पड़ा अंग्रेजों के खिलाफ। भारत के सिपाहियों ने ही अंग्रेजों को भारत में अपना साम्राज्य स्थापित करने में मदद किया था, लेकिन अवार्ड और प्रमोशन के बजाय उन्हें हमेशा अंग्रेजों का तिरस्कार सहना पड़ता था। भारत के सैनिक और अंग्रेजी सैनिक के बीच में हमेशा डिस्क्रिमिनेशन, हमेशा भेदभाव किया जाता था। भारतीय सैनिकों में सबसे ज्यादा सैलरी सूबेदार को मिलता था, लेकिन सूबेदार का सैलरी एक नॉर्मल अंग्रेजी सैनिक से भी कम था। मतलब एक नए नवेले यूरोपियन सैनिक को जितना सैलरी दिया जाता था, उससे भी कम सैलरी एक हाई रैंक के भारतीय सैनिक को दिया जाता था। इसके अलावा अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अंग्रेजों ने एक एक्ट भी पास करवाया था जिससे कि भारतीय सैनिकों के लिए कंपलसरी हो गया था कि उनको विदेश जाना ही पड़ेगा, चाहे उनका मन हो या ना हो। ये एक्ट इसीलिए बनाया गया था ताकि वर्ल्ड वार में भारतीय सैनिक को ब्रिटेन की तरफ से लड़ने के लिए भेजा जा सके। इस कानून से हिंदू सैनिकों की भावना को ठेस पहुंची, क्योंकि उनका मानना था कि समुद्र के पार जाने से उनका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। अब हमें इमीडिएट काउजेस के बारे में पढ़ना है। कुछ तात्कालिक कारण थे जिसके वजह से रिवोल्ट शुरू हुआ था और इस रिवोल्ट के हीरो थे mangal panday. उस समय हुआ ये था कि अंग्रेजों ने सैनिकों को एक नया इनफील्ड राइफल दिया था और उसमें जो कारतूस लगता था, उसमें जो गोली लगता था, वो एक ग्रीस्ड पेपर से ढका हुआ रहता था और उस गोली को राइफल में लोड करने से पहले, राइफल में भरने से पहले उसको दांतों से काटना पड़ता था, उसके ऊपर जो पेपर का कवर था ना, उसको दांत से काट के हटाना पड़ता था। ऐसा कहा गया था कि जो ग्रीस पेपर गोली के ऊपर लगा हुआ है वो बीफ और पिग फैट से मिलकर बना हुआ है। इस वजह से हिंदू और मुस्लिम सैनिकों ने उस गोली का इस्तेमाल करने से मना कर दिया, क्योंकि इससे उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचती थी। क्योंकि बीफ का मतलब होता है गाय का मांस और पिग फैट तो आपको पता ही है, सुअर का मांस। गाय जो है हिंदुओं के लिए पूजनीय होती है, हम लोग गाय की पूजा करते हैं। और जो मुस्लिम्स होते हैं उनको सुअर पसंद नहीं होता है, वो सुअर से नफरत करते हैं। इस वजह से कोई भी नहीं चाहता था कि उस गोली को दांत से काट कर वो लोग इस्तेमाल करें। इस वजह से भारत के सैनिकों में अंग्रेजों के खिलाफ गुस्सा उबल रहा था और ये गुस्सा मार्च 29, 1857 को ज्वालामुखी बनकर फूटा। इस दिन बैरकपुर में, जो कि कलकत्ता के नज़दीक है, mangal panday, जो कि बंगाल रेजिमेंट के एक जवान सिपाही थे, उन्होंने ग्रीस्ड पेपर वाले कारतूस का इस्तेमाल करने से मना कर दिया और अपने सर्जेंट को ही उड़ा दिया, जो कि एक अंग्रेज था। इसके बाद अंग्रेजों ने उन्हें अरेस्ट कर लिया, उन पर ट्रायल चलाया गया, उन पर केस चला और फाइनली उनको एग्जीक्यूट कर दिया गया, उनको फांसी पर लटका दिया गया। फिर जैसे ये न्यूज़ पूरे भारत में फैला, भारत के कोने कोने से आने वाले सिपाहियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिया। इस वाले मैप में दिखाया गया है कि मेनली कहाँ कहाँ पर सैनिक विद्रोह हुए थे। जहाँ जहाँ पर पिंक कलर का पॉइंट दिया गया है वहाँ वहाँ पर सैनिक विद्रोह हुए थे। आपको इसको याद रखना है क्योंकि मैप वर्क में कभी-कभी पूछा जाता है। फाइनली हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। अगर आपको इसका पार्ट टू भी चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के social science का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको दूसरे सभी चैप्टर्स के वीडियोज़ मिल जाएंगे। और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।